तो दोस्तों, आज जनवरी की 12 तारीख है। सबसे पहले तो बताना चाहूँगा कि बहुत दिन के बाद हमारे यहाँ पर आज थोड़ी सी जो धूप है वो निकलना स्टार्ट हुई है। तो बहुत अच्छा लगा पहले तो सनलाइट को देखकर। सनलाइट के बिना जो ज़िंदगी है वो थोड़ी अधूरी सी लगती है। ठंड बहुत ज़्यादा थी, सर्दी के चलते कुछ भी जो gardeningworks हैं वो पॉसिबल नहीं थे। बात करूँ अगर ये जो आप मेरा देख रहे हैं, ये लेमन का प्लांट है, नींबू का पौधा लगभग मेरे पास पिछले दो ढाई साल से है। और अभी अगर आप नोटिस कीजिएगा, इस पौधे में भी जो रेस्ट टाइम है वो बिल्कुल शुरू हो चुका है। इसकी जो पत्तियाँ हैं वो धीरे धीरे येलो होकर गिरने लगी हैं। हालाँकि इस मौसम में पत्तियाँ गिरने के साथ साथ जो बहुत से अगर बात करूँ तो इस पौधे में भी आप नोटिस कीजिएगा तो बहुत से जो flowers हैं वो निकल कर आने लगे हैं। तो मैंने ऑलरेडी वीडियो शेयर भी किया है कि इस तरह से इन flowers को जो फ्रूट्स में है वो कन्वर्ट करना चाहिए, कौन सी जो khaad है इन पौधों के लिए बहुत अच्छी रहती है इस मौसम में। तो देखिएगा मेरे इस पौधे में भी, इन नींबू के पौधे में जो फ्रूट्स हैं वो ऑलरेडी लग चुके हैं, धीरे धीरे ये पूरी तरह से मैच्योर भी हो जाएंगे। इसके अलावा अगर बात करूं तो इस तरह से देखिए, ये मेरा चाइना ऑरेंज का पौधा है, इसको नारंगी का प्लांट बोलते हैं। ये देखिए बिल्कुल ऑरेंज की तरह इसमें जो फ्रूट्स हैं वो लगते हैं। तो ये भी मेरे पुराने पौधे हैं, लगभग इन पौधों को मेरे पास कह लीजिए कि चार से पाँच साल हो चुके हैं, बिल्कुल छोटे छोटे गमलों में ग्रो किए गए हैं। तो मैं गमलों में ही Gardening करता हूँ, गमलों में मेरे सारे पौधे रहते हैं। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि आप जो फ्रूट plants हैं वो ग्रो नहीं करते, तो करता हूँ, बहुत कम करता हूँ, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं करता। इस बार कोशिश रहेगी कि गर्मियों के मौसम में बहुत से जो नए फ्रूट plants हैं वो ग्रो भी करूँ। अगर आपके पौधों में जो flowers हैं वो फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं होते, flowers जो हैं वो गिरने लगते हैं, तो तरीका एक ही रहता है कि पौधे को उस समय पर जो है वो पानी थोड़ा सा कम दीजिए, गमले की मिट्टी जो है वो सूखने दीजिए और पौधे को माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ साथ बहुत सा जो ऑर्गेनिक मैटर रिच कह लीजिए, जो फॉस्फोरस रिच जो fertilizer रहता है वो फीड कीजिए, साथ में थोड़ा कंपोस्ट फीड कीजिए, जो गोबर की सड़ी हुई khaad रहती है या केचुआ khaad रहती है। तो वैसा करने से मोस्टली जो plants रहते हैं वो अच्छे से ग्रो करने लगते हैं। थोड़ी सी एसिडिक इनको जो सोइल है वो पसंद रहती है और जो भी इन पर flowers लगते हैं वो फ्रूट्स में कन्वर्ट भी होने लगते हैं। इसके अलावा अगर बात करूं तो अभी मेरे गुलाब के पौधों में जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छे से निकल कर आई है। मोस्टली जो गुलाब के पौधे हैं वो बहुत बढ़िया से जो फ्लावरिंग है वो करने लगी हैं, लेकिन सनलाइट की कमी के चलते और सर्दी बढ़ने की वजह से थोड़ा बहुत जो कह सकता हूँ कि फ्लावर का जो साइज़ है वो थोड़ा छोटा निकल कर आया है। तो इन पौधों को अच्छी फ्लावरिंग के लिए जब आप गमले में ग्रो करते हैं, इस तरह से अगर आप भरकर फूल चाहते हैं तो अच्छी फ्लावरिंग के लिए क्या है, कौन सा fertilizer देना चाहिए, इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी जो वीडियो है वो शेयर किया था। तो उस वीडियो का भी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। लेकिन जो एक काम अभी मेरा पेंडिंग है वो ये है कि मुझे अभी अपने गुलाब के पौधों की जो repotting है वो करनी है।
तो अगर अभी बात करें तो अभी आने वाले इस मौसम में कौन-कौन से जो gardeningworks हैं वो मेरे पेंडिंग है, कौन से काम आपको भी करने चाहिए अपने गार्डन में। तो उनमें से सबसे पहला काम रहेगा दोस्तों repotting का। आने वाले फरवरी मिड के बाद के मौसम में हम अपने सभी पौधों की जो है वो repotting स्टार्ट कर देंगे। बाकी जो भी मौसम उस समय पर कहेगा किस तरह से सर्दी रहेगी, किस तरह से धूप निकलेगी, वो उस चीज़ पर डिपेंड करेगा। नहीं तो जो पंद्रह दिन का गैप है वो आगे पीछे जो है वो शिफ्ट करना पड़ सकता है। दूसरा जो काम है दोस्तों इस मौसम में मैंने अभी जो करना स्टार्ट किया है वो है इस तरह से देखिए ब्लैक गोल्ड जो काला सोना रहता है, तो ये मौसम परफेक्ट रहता है पत्तियों की खाद तैयार करने का। देखिए आज सुबह क्योंकि धूप निकली जैसे मैंने आपको बताया, तो मेरा मन किया थोड़ा सा जो काम है वो अपना निपटा लूँ। तो मैंने सबसे पहले जो है वो छत की थोड़ी साफ़ सफाई करना स्टार्ट किया, क्योंकि बहुत से इस पतझड़ के मौसम में पत्तियाँ जो हैं वो पौधों की गिरने लगती हैं। बहुत से पत्तियों पर जो है वो फंगस क्रिएट होता है, पत्तियाँ गिर जाती हैं, सड़ जाती हैं। तो वो सारी पत्तियाँ जो है एक खाद के रूप में जो है वो कन्वर्ट हो जाती हैं, इनको फेंकने की ज़रूरत नहीं रहती। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस तरह से एक बकेट का यूज़ करता हूँ, एक वेस्ट जो बाल्टी रह जाती है या कोई डिब्बा रह जाता है उस तरह से कह लीजिए आप। तो इसके अंदर मैं क्या है सारी की सारी जो पत्तियाँ हैं वो कलेक्ट करता रहता हूँ। हालाँकि बहुत से जो दोस्त हैं इसको जल्दी से खाद में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, इसके अंदर जो कह लीजिए कि केमिकल fertilizer का इस्तेमाल भी करते हैं, क्योंकि ये जो खाद रहती है दोस्तों गर्मी के मौसम में तेज़ी से बनती है और सर्दी के मौसम में थोड़ा सा डीकम्पोजिशन का जो प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो रहता है। तो लेकिन जो सबसे बढ़िया प्रोसीजर रहता है वो क्या रहता है, अगर आप जब भी अपनी छत की साफ़ सफाई करते हैं आप देखते हैं पत्तियों के साथ साथ बहुत सी ये मिट्टी जो है वो गमलों में से निकल कर आती है। तो आप इस मिट्टी का इस्तेमाल कीजिएगा जब भी आप पत्तियों को पूरा नीचे की तरफ एक तरह से बिछा दें इस बकेट के अंदर, जैसे ही मैं बिछा दूंगा तो उसके ऊपर ये थोड़ी सी जो मिट्टी बचेगी इस मिट्टी को डाल दूंगा। उस मिट्टी को डालकर ऊपर की साइड से जो नमी है वो मेंटेन करनी होगी। जो ये बकेट है इसको मैं सनलाइट में ही रखूँगा, धूप में रखूँगा, ताकि जल्दी से जो ये पत्तियाँ हैं वो डीकम्पोज हो पाएँ। और बीच-बीच में जैसे ये पत्तियाँ थोड़ी सूखने लगेंगी तो इसके ऊपर अच्छे से जो पानी का शॉवर है वो कर दूंगा। तो ऐसा करने से बहुत जल्दी ये पत्तियाँ जो हैं वो डीकम्पोज होने लगेंगी। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर भी की थी आपके साथ कि इस तरह से मैं जो जेड प्लांट की ये जो पत्तियां निकल कर आती है इसकी भी एक बहुत बेहतरीन जो खाद है वो रेडी करता हूँ। ये देखिएगा मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको दिखाई भी देगा। देखिए इस बकेट को उठाने के बाद यहाँ पर मेरी बहुत सी जो जेड प्लांट की पत्तियाँ इस गमले के अंदर मैं डाल देता हूँ और इसी से मेरी जो ये खाद है ये रेडी हो जाती है। क्योंकि ये जो जेड प्लांट रहता है दोस्तों ये एक सक्कुलेंट पौधा रहता है और इसकी कह लीजिए पत्तियों में ये देखिएगा यहाँ से जो लीजर्ड है, जो छिपकली है वो निकल कर भागी, तो ये गमलों के नीचे छिपकर बैठ जाती हैं। तो इनकी पत्तियों में कह लीजिए कि थोड़ा मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, इसलिए इनकी पत्तियाँ बहुत सी आपको स्टोर करनी पड़ती हैं अगर आप अच्छी खाद जो है वो रेडी करना चाहते हैं। तो उस वीडियो का भी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से वो वीडियो भी ज़रूर से देखिएगा।
इस तरह से जो लीजर्ड एकदम से निकल कर आती है ना छिपकली, मुझे सही बताऊँ देखकर एकदम से डर सा लग जाता है, लेकिन ये जो सर्दी का मौसम रहता है ये इनका भी छिपने का मौसम रहता है, तो सर्दी के चलते ये भी छिपने लगी हैं, अपने आप को बचाने लगी हैं। फिर अगला जो Gardeningwork है दोस्तों इस मौसम में, वो कह लीजिए कि मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करना, क्योंकि बहुत लंबे समय से सनलाइट नहीं थी तो मिट्टी में नमी बहुत मेंटेन थी। नमी के चलते क्या होता है, एक तो हरी सी जो काई है वो पौधों की मिट्टी पर बन जाती है। ये देखिएगा, मैंने बहुत लंबे समय से पौधों की जो गुड़ाई है वो नहीं की, तो इस तरह से सबसे पहले ये देखिए एक लेयर जो है वो काई की वो जमने लगी है ऊपर की साइड में। तो इस लेयर को अभी धूप निकलने पर आपको इस तरह से जो है वो हटा देना है, रिमूव करना है, मिट्टी की अच्छे से जो गुड़ाई है वो कर देनी है। दूसरा, बहुत से वीड्स रहते हैं इस मौसम में, इन वीड्स को भी जो आपको है वो निकाल देना है, नहीं तो वीड्स क्या करेंगे, वो पौधे को जो ग्रोथ है वो नहीं करने देंगे। तो इसलिए इन वीड्स को भी रिमूव करना इस मौसम में बहुत ज़रूरी रहता है। तो अभी इस मौसम में क्या कीजिएगा, गमले की गहरी गुड़ाई करके इस तरह से मिट्टी को बिल्कुल सॉफ्ट करके दो तीन दिन के लिए बिल्कुल जो है वो सूखने दीजिएगा। इससे जो भी फंगस की समस्या इस मौसम में रहेगी पौधों की मिट्टी में, जो पौधे ग्रो नहीं करते वो अच्छे से दोबारा से जो है वो ग्रोथ करने लगेंगे। और लास्ट में इस मौसम में जो काम रहेगा, जो ज़रूरी रहेगा करना, वो ये कि इस मौसम में आपको पौधों को जो भी खाद फीड करनी है वो कह लीजिए कि आपको सॉलिड फॉर्म में ना फीड करके, मिट्टी के अंदर ऐड ना करके, क्योंकि रूट्स इस पौधों में ज़्यादातर पौधों की जो रहती हैं वो थोड़ी सी रेस्ट में रहती हैं। तो सॉलिड खाद ना फीड करके, मिट्टी में ज़्यादा नमी ना मेंटेन करके, जब भी सनलाइट निकले पौधों की जो ग्रोथ है आपको हिलते हुए दिखाई दे, तो उस मौसम में आप पौधों पर जो है वो लिक्विड खाद का इस्तेमाल कीजिएगा। लिक्विड खाद के तौर पर क्या है दोस्तों, आप पौधों को एनपीके जो बैलेंस रहता है उसका जो स्प्रे है वो कर सकते हैं। आप पौधों को सीविड लिक्विड जो रहता है उसका स्प्रे कर सकते हैं, जो जल्दी से प्लांट जो है वो इनटेक कर पाएँ। उसके बाद थोड़ा बहुत आप चाहें तो मिट्टी के अंदर इस मौसम में धूप निकलने की कंडीशन में पौधों को जो है वो मस्टर्ड केक का जो लिक्विड अगर आप यूज़ करते हैं तो उसको ज़रूर से ऐड कीजिएगा। तो बस दोस्तों ये थे कुछ gardeningworks जो इस मौसम में आपको करने चाहिए। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही, जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.